हेलो एवरीवन, ये इस लेक्चर सीरीज़ का लेक्चर नंबर थ्री है, जिसमें कि हम मेनली तीन टॉपिक्स जो है वो कवर करने वाले हैं। पहला PH Scale से रिलेटेड जो भी टॉपिक है हम वो पढ़ेंगे, उसके बाद Buffer solution, उसके बाद थर्ड टॉपिक है Common ion effect। हम इस वीडियो में ये तीन टॉपिक्स जो है वो कवर करने वाले हैं। जैसा कि हम इसके पहले ऑलरेडी दो लेक्चर्स जो है वो पढ़ चुके हैं। पहला हमने पढ़ा था केमिकल इक्विलिब्रियम, उसके बाद पढ़ा था हमने एसिड्स एंड बेस, ठीक है। उनके दोनों के एम सी क्यूज़ वाले वीडियो भी आपको जल्दी ही मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को जल्दी से। सबसे पहले देखिए पीएच होता क्या है, इसका जो फॉर्मूला है, डेफिनेशन है, न्यूमेरिकल है, वो हम आगे देखेंगे। बट एक जो जनरल इन्फॉर्मेशन है कि पीएच आखिरकार होता क्या है, वो सबसे पहले आप समझिए। पीएच होता है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, मतलब कि हाइड्रोजन की क्षमता। इसका फुल फॉर्म ही यही होता है कि पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है। इससे हम क्या मेज़र करते हैं, इससे हम किसी भी सब्सटेंस की एसिडिटी और बेसिसिटी जो है वो मेज़र करते हैं कि कोई भी सब्सटेंस या फिर कोई भी पदार्थ क्या है कि अम्लीय है या क्षारीय है, ये चीज़ हम इस स्केल से आइडेंटिफाई करते हैं, मतलब कि ये चीज़ हम इस स्केल से पहचानते हैं। उसके बाद ये जो स्केल है इसका, इसको हम मेज़र कैसे करते हैं, इसको हम लॉगरिथमिक स्केल पे मेज़र करते हैं, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में देखते हैं कि ये होता कैसा है। ये देखिए, ये स्केल जो है वो कुछ इस तरीके का होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कलर दिया हुआ है और उसके ऊपर यहाँ पे कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं। यहाँ पे ज़ीरो से लेकिन फोर्टीन तक नंबर होता है। जो सेवन होता है वो न्यूट्रल होता है। सेवन के अगर आप लेफ्ट साइड जाएंगे तो ज़ीरो टू सेवन जो होता है वो एसिडिक होता है और सेवन टू फोर्टीन जो होता है वो बेसिक नेचर होता है, ठीक है। बेसिक की आप अल्कलाइन इसलिए लिखा हुआ है कि बेसिक को ही अल्कलाइन बोलते हैं। अगर आप किसी बेस को वाटर में मिलाएंगे तो वो उसे अल्कली कहते हैं। तो ये अल्कलाइन मतलब क्या है, बेसिक है, ठीक है, बेसिक कैरेक्टर। और एसिडिक मतलब कि एसिड, और बीच का जो सेवन होता है वो न्यूट्रल होता है। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट मेंशन किया है पीएच, जिसका आपको पीएच आपको याद रखना चाहिए क्योंकि ये भी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये जो ब्लड वाला है कि ब्लड का सेवन पॉइंट फोर होता है, ये कई एग्जाम्स में आया हुआ है। तो यहाँ पे जो जनरल दिया हुआ है कि किसका पीएच कितना होता है, ये आपको याद रखना है क्योंकि ये कई एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। सबसे पहले देखिए सलाइवा बिफोर मील सेवन पॉइंट फोर, उसके बाद आफ्टर मील फाइव पॉइंट एट, उसके बाद गैस्ट्रिक जूस वन पॉइंट फोर एंड ब्लड जो होता है वो सेवन पॉइंट फोर, ठीक है। इसका सेवन पॉइंट फोर या सेवन पॉइंट थ्री फाइव दोनों ही आंसर होता है। अगर आपको ऑप्शन में जो, जो भी मिले आप उसे टिक कर सकते हैं। उसके बाद, अ, लेमन जूस, तो ये सा-, जो स्टार्टिंग से लिए फाइव है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आपको नहीं भी याद रखना तो स्पेशली आप ब्लड का और सलाइवा का जो है वो आप याद कर लीजिए क्योंकि ये एग्जाम में जो है वो आया हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट हम PH Scale का डेफिनेशन क्या देखते हैं क्या होता है और इसका जो फॉर्मूला होता है वो किस तरह से होता है, ठीक है। Hydrogen ion concentration in molarity is more conveniently expressed on a logarithmic scale is known as pH. pH क्या होता है कि जिसमें हम हाइड्रोजन आयन का जो कंसंट्रेशन होता है उसको हम कन्वीनियंटली रिप्रेजेंट कर पाते हैं, यानी कि जो हाइड्रोजन आयन की सांद्रता होती है उसे हम एक्सप्रेस कर पाते हैं, उसे हम लिख पाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, पीएच कहते हैं।
जो पीएच होता है उसको हम डिफाइन किस तरह से करेंगे, negative logarithm of base 10 of the activity of H plus of hydrogen ion, ठीक है। मतलब कि ये होता है negative log of H plus ion, ठीक है। इसे हिंदी में देखिए, हाइड्रोजन आयन की सक्रियता के ऋणात्मक 10 आधारी लघुगणित मान को पीएच कहते हैं। तो इस तरह से आप इसका जब फॉर्मूला देखेंगे तो आपको ये और अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। जो बहुत डाइल्यूट सॉल्यूशन होता है, डाइल्यूट का मतलब क्या होता है आप ये चीज़ पहले समझिए। डाइल्यूट मतलब फॉर एग्जाम्पल आपके पास 100 एम एल क्या है वाटर है, उसमें आपने क्या किया कि 2 एम एल आपने कुछ एसिड डाल दिया तो वो, वो क्या हो जाएगा, डाइल्यूट हो जाएगा। लेकिन वो जो 2 एम एल अगर मान लीजिए सिर्फ वो प्योर, प्योर जो है एसिड है तो वो क्या होगा, कंसनट्रेटेड एसिड होगा। देखिए dilute solution activity of hydrogen ion is equal to the magnitude of molarity represented by H plus. मतलब कि जैसे आपको अगर आपने पढ़ा होगा तो कहीं पे आपको दिया रहता है ना कि एच प्लस का जो कंसंट्रेशन है वो कितना है, two into ten to the power minus two, ये आपको कंसंट्रेशन दिया है। इसके सामने यहाँ पे क्या लिखा होता है, एम लिखा होता है। फिर आपको बोलता है कि आप पीएच फाइंड आउट करिए, तो ये जो आपको दिया है ये एच प्लस का कंसंट्रेशन, इसी को यहाँ पे बोला गया है कि जो एक्टिविटी ऑफ हाइड्रोजन आयन होती है ना तो वो यही होती है, ठीक है। In dilute solution activity of hydrogen ion is equal to magnitude of molarity represented by H plus, ठीक है। तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं ध्यान रखना है, आपको ये ध्यान रखना है जो कंसंट्रेशन आपको दिया रहेगा तो उसी को आपको एच प्लस की जगह जो है सब्सटीट्यूट करना है। हमने जो भी एच प्लस की डेफिनेशन पढ़ी उसके अकॉर्डिंग आपको सिर्फ इतना सा याद रखना है कि पीएच का फॉर्मूला क्या होता है, नेगेटिव लॉग एच प्लस, ठीक है, नेगेटिव लॉग एच प्लस। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको कई जगह यूज़ होगा, तो आपको ये फॉर्मूला जो है वो आपको याद रखना है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर जो है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है तो इसलिए आप तो इसको थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, ठीक है। जैसे कि हमने इसका फॉर्मूला पढ़ लिया है कि माइनस लॉग और यहाँ पे आपको एच प्लस जो है वो रखना है, ठीक है। तो अगर आपको मान लीजिए एच सी एल का एग्जाम्पल सबसे पहले लेते हैं, अगर एच सी एल का आपको दिया हुआ है कि इसका ten to the power minus two है, तब आप यहाँ पे ईजिली रख लेंगे log ten to the power minus two. तो आपको लॉग सॉल्व करने आता होगा, अगर ten to the power minus two दिया हुआ है तो इसके पावर में जो भी रहता है तो ये क्या हो जाएगा, डायरेक्ट डायरेक्ट माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। ब्रैकेट के बाद यहाँ पे माइनस लगा हुआ है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 2, यानी इसका जो पीएच है वो कितना आएगा, 2 आएगा। लेकिन अगर सिमिलरली आपको बेस का एग्जाम्पल दिया हुआ है, बेस में, बेस में तो एच प्लस दिया नहीं हुआ है, आपको क्या दिया हुआ है, ओ एच आयन का कंसंट्रेशन दिया हुआ है, लेकिन आपके फॉर्मूला में क्या है, एच प्लस है, लॉग क्या है, एच प्लस है। तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा कि आप जब यहाँ पे सिमिलरली यही, सिमिलरली यही फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो आपको जो मिलेगा वो होगा पी ओ एच। जैसे कि अगर आप यहाँ पे रखते हैं ten to the power minus four अगर आप रखते हैं इस फॉर्मूला में तो आपको पी ओ एच कितना मिलेगा, पी ओ एच आपको फोर मिलेगा। लेकिन आपसे क्वेश्चन में पूछा क्या रहेगा, आपको पी एच निकालना रहेगा। तो आप इसे क्या करेंगे, आपको ये चीज़ याद रखना है कि P H plus P O H क्या होता है, ये टोटल, टोटल इक्वल टू फोर्टीन होता है। तो अगर आपने पी ओ एच जो है वो फोर निकाल लिया है तो आप क्या करेंगे, माइनस करके पी एच को लिख देंगे। पी एच कितना हो जाएगा, इस तरह से आपका टेन हो जाएगा। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि P H plus P O H कितना होता है, ये टोटल फोर्टीन होता है। तो अगर आपको एसिड या बेस किसी का भी पूछेगा, आगे हम क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे तो ये आपको और अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। तो अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, अब आपको प्योर वाटर का आपको याद रखना है कि पीएच कितना होता है। प्योर वाटर का जो H प्लस कंसंट्रेशन होता है वो ten to the power minus seven होता है और जो इसका पीएच होता है वो सेवन होता है, इसलिए हम कहते हैं कि प्योर वाटर क्या होता है, न्यूट्रल होता है। अब इसके बाद देखिए, acidic solution possess a concentration of hydrogen ion ten to the power minus seven M while basic solution, मतलब आपको ये बताया है कि जो पीएच है अगर वो सेवन से कम है तो वो एसिडिक सॉल्यूशन होगा, पीएच अगर सेवन के बराबर है तो वो न्यूट्रल होगा, और अगर पीएच जो है वो सेवन से ज़्यादा होगा तो वो बेसिक सॉल्यूशन होगा। जैसे हिंदी में क्या कहते हैं, अम्लीय होगा अगर वो सेवन से कम है पीएच, क्षारीय होगा अगर सेवन से ज़्यादा है, और उदासीन होगा, उदासीन मतलब कि न्यूट्रल, तो ये सेवन के बराबर होगा पीएच। तो इस तरह का होता है। अभी हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको और अच्छे तरह से क्लियर हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे ये एक न्यूमेरिकल दिया हुआ है, सॉल्व न्यूमेरिकल, जिसे आप ध्यान से देखिए। The concentration of hydrogen ion in a sample of soft drink is two into ten to the power minus three. ये क्या दिया, कंसंट्रेशन दिया हुआ है, मतलब कि सांद्रता दी हुई है किसी भी पेय पदार्थ की। अब उसमें पूछा गया है व्हाट इज द पीएच, तो जैसा कि मैंने बताया फॉर्मूला क्या है, माइनस लॉग एच प्लस। इसमें आपको क्या करना है, एच प्लस का कंसंट्रेशन है वो सीधा सीधा जो है वो सब्सटीट्यूट कर देना है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या है, two into ten to the power minus three, two into ten to the power minus three, तो हमने यहाँ पे रखा। अगर आपको, अ, लॉग का बेसिक फॉर्मूला जो है वो आपको अच्छी तरह से क्लियर रखना है कि जैसे क्या होता है कि कहीं भी लॉग एक्स वाई है तो अगर आप, क्योंकि ये देखिए यहाँ पे जो लिखा हुआ है ये टू इन टू लिखा हुआ है, मतलब ये दोनों क्या है, मल्टीप्लिकेशन में है। तो इसको आप कैसे अलग करेंगे, इसको आप प्लस करेंगे, log x plus log y, ठीक है। तो यही यहाँ पे हमने सेम यही फॉर्मूला यूज़ किया, ये दोनों मल्टीप्लिकेशन में थे, गुणा में थे, तो हमने क्या किया, इसे अलग-अलग किस तरह से किया, प्लस का साइन लगा के किया, log two plus log ten to the power minus three. तो जो लॉग के अंदर होता है ten to the power minus three, तो ये क्या हो जाता है, ये सीधा सीधा ही ये सामने आ जाता है। तो इसका फॉ-, इससे सॉल्व करना तो आपको आता होगा कि ये डायरेक्ट माइनस थ्री हो जाएगा। लेकिन ये जो लॉग टू है तो आपको क्या करना है, log two and log three ये होता है, काफ़ी कॉमन होता है, तो आपको इनकी वैल्यूज़ जो है वो याद रखनी है, क्योंकि आपको वहाँ लॉग टेबल या फिर आपके पास इतना टाइम भी नहीं है कि आप ये सब चीज़ करें, तो इसलिए आपको लॉग टू और लॉग थ्री की वैल्यू जो है वो आपको याद रखनी है। तो इस तरह से आप इसको फिर सिंपली मैथमेटिक्स से सॉल्व कर लेंगे। तो ये क्या आया, ये सेवन से कम आया, इसलिए जो ये सॉल्यूशन है वो अम्लीय है, मतलब कि एसिडिक है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए इंपॉर्टेंस ऑफ पीएच, मतलब कि पीएच का कौन-कौन से फील्ड में क्या-क्या इंपॉर्टेंस है। इसके जस्ट बाद वाले स्लाइड में हिंदी में दिया हुआ है, तो हिंदी वाले टेंशन ना लें, हिंदी में भी आगे मैंने ऐड किया हुआ है। सबसे पहला देखिए एग्रीकल्चर यानी कि कृषि में, इससे हम क्या करते हैं, हम जो सॉइल का पीएच है वो डिटरमाइन करते हैं। तो जैसे आपने सुना होगा कि सॉइल क्या है, एसिडिक है, तो उसमें हम क्या करते हैं कि लाइम वगैरह ऐड करते हैं ताकि हम उसे थोड़ा न्यूट्रल बना सकें, उसे प-, अ, मतलब कि यूज़ करने लायक बना सकें। अब जैसे कि एसिडिक क्या होता है, अगर एसिडिक है और अल्कलाइन है तो इससे क्या करते हैं कि हमें पता चलता है कि किस टाइप का फर्टिलाइज़र जो है हमें यूज़ करना चाहिए। तो इस तरह से यहाँ पे इसका एप्लीकेशन है। उसके बाद देखिए बायोलॉजिकल प्रोसेस में अगर हमें पीएच पता रहेगा तो हम फर्मेंटेशन, एंजाइम हाइड्रोलाइसिस, स्टरलाइजेशन, ये सारे प्रोसेस में आपको यूज़ करना है। तो आपको ये याद नहीं रखना है, बस जस्ट आपको ये पता होना चाहिए कि इस टाइप के भी अगर क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं तो आप उसे छोड़े ना। और उसके बाद कोरोजन research, इसमें क्या होता है कि पीएच ऑफ सी वाटर जो है मेज़र करते हैं। उसके बाद कि, अ, ये जो शिप वगैरह के का जो स्टडी होती है वो सारी चीज़ें की, की, की जाती है। सिमिलरली हिंदी में देखिए कृषि में किया जाता है, क्योंकि इससे हम ये पता लगा सकते हैं कि जो सॉइल है वो अम्लीय है या क्षारीय है। इसके इस्तेमाल से जो उर्वरक के प्रकार होते हैं और बोई जाने वाली जो फसल होती है उसको को हम अच्छे से डिसाइड कर सकते हैं। उसके बाद जैविक प्रक्रिया में तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये क्या-क्या प्रोसेस है, किण्वन, एंजाइम हाइड्रोलिसिस, नसबंदी, तो इस तरह के जो जो प्रोसेस हैं तो वो, अ, जैविक प्रक्रिया के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद इसके बाद जो लास्ट है वो है संक्षारण अनुसंधान में, मतलब कि कोरोजन research में। इसमें क्या किया जाता है, जो समुद्र का पानी है, सी वाटर है, उसका जो पीएच है वो मेज़र किया जाता है और इस बेसिस पे डिसाइड किया जाता है कि जो भी सबमरीन है, मतलब कि पनडुब्बी है या फिर जहाज़ है, शिप है, तो इनमें जो हम मटेरियल्स यूज़ करेंगे, इसमें जो हम इसे बनाने के लिए जो भी सामान यूज़ करेंगे तो उसको, अ, मतलब कि इस पर जो, अ, सी वाटर का अगर पीएच हमें पता रहेगा तो हम ये चीज़ ईजिली डिसाइड कर पाएंगे कि हम कैसा मटेरियल यहाँ पे यूज़ किया जाना चाहिए। तो इस टाइप की स्टडी में भी ये पीएच जो है वो इम्पॉर्टेंट है। उसके बाद है नेक्स्ट टॉपिक हमारा Buffer solution यानी कि बफर विलयन। ये आपके डायरेक्ट डायरेक्ट सिलेबस में नहीं लिखा हुआ है, लेकिन ये एसिड एंड बेस, उसके बाद जो पीएच टॉपिक है उसके बाद ये टॉपिक भी उसी में आता है, तो ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि जस्ट छोटा सा टॉपिक है, जस्ट आप इसको इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन रहनी चाहिए। तो देखिए Buffer solution क्या होता है। It is a aqueous solution consisting of a mixture of weak acid and its conjugate base. ये क्या है, एक Buffer solution क्या है, एक जलीय मतलब कि विलयन है। इसमें क्या होता है, एक कमज़ोर एसिड होता है और एसिड मतलब कि अम्ल होता है और उसके साथ उसका जो कंजुगेट बेस होता है। Its pH changes very little when a small amount of strong acid और base is added to it. मतलब कि क्या होता है, ये एक ऐसा सॉल्यूशन है या विलयन है कि जिसमें कि हमने क्या किया, स्मॉल अमाउंट में एसिड या बेस ऐड किया, मतलब कि अम्ल या क्षार हमने ऐड किया, तो इसके पीएच क्या होता है, ज़्यादा वेरी नहीं करता। मतलब पीएच क्या होता है, उसमें ज़्यादा चेंज नहीं होता है, इसमें एक कांस्टेंट वैल्यू रहती है पीएच की। ये एक ऐसा सॉल्यूशन है, तो आपको ये इसके बारे में जस्ट याद रखना है क्योंकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, बट फिर भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कुछ भी चीज़ छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे buffer solution are used as a mean of keeping the pH nearly constant value. मतलब कि ये जो Buffer solution है और बफर वैल्यू, मतलब कि बफर विलयन है, इसको आपको क्या करना है, इसको क्यों यूज़ किया जाता है, एक कांस्टेंट वैल्यू पीएच की रखने के लिए, मतलब एक फिक्स्ड वैल्यू रखने के लिए इस Buffer solution का जो है यूज़ किया जाता है। Buffer solution यानी कि बफर विलयन, इसके कई सारे एप्लीकेशन है, केमिकल एप्लीकेशंस, लेकिन एक जो इम्पोर्टेंट इसका एप्लीकेशन है जो कि आपको पता होना चाहिए किस लिए यूज़ होता है, to regulate the pH of blood, bicarbonate buffering system. इसका यूज़ किस लिए होता है, to regulate the pH of blood. जैसे कि हम ब्लड जो है हमारे बॉडी का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है, तो वो उससे क्या होता है कि स-, अगर ब्लड का जो पीएच है अगर वो ज़्यादा अल्कलाइन हो जाएगा या फिर ज़्यादा एसिडिक हो जाएगा तो क्या होगा कि वो प्रॉपरली उस वो फंक्शन नहीं कर पाएगा। तो इस वजह से क्या करते हैं कि उसका भी एक जो स्पेसिफिक पीएच है वो मेंटेन रहना चाहिए ताकि वो प्रॉपरली वर्क करे। तो इसे रेगुलेट करने के लिए क्या करते हैं, ये बाइकार्बोनेट बफरिंग सिस्टम का यूज़ करते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। Common ion effect या फिर सम आयन प्रभाव, अगर आप इसे एक सीधी सादी लैंग्वेज में समझें तो वो कुछ इस प्रकार होगा। जैसे कि मैंने जो यहाँ पे एग्जांपल डाला है उसी के थ्रू मैं आप लोग को ये चीज़ क्लियर करती हूँ। जैसे कि मान लीजिए ये एसिटिक एसिड है, C S three C O O H, ये मान लीजिए क-, आपके पास एक कंटेनर में है, उसमें क्या हो रहा है, ये आयोनाइजेशन हो रहा है। आयोनाइजेशन का मतलब क्या होता है, कहीं भी आपको अगर ये टर्म आता है तो आपको क्लियर रहना चाहिए कि ये क्या होता है, एनायन एंड कैटायन में डिसोसिएट होता है। जैसे C S three C O O minus क्या है, ये एनायन है, इसमें नेगेटिव साइन है, और ये एच प्लस क्या होता है, ये कैटायन होता है, ठीक है। इस तरह से इसका ये डिसोसिएशन हुआ, ठीक है, ये रिएक्शन यहाँ पे चल रही है। अगर मैंने इस सॉल्यूशन में क्या किया मैंने कि ये एसिटिक, ये जो एसिटेट आयन है C S three C O O minus है, तो उसे मैंने क्या किया, अलग से ऐड कर दिया। अलग से ऐड करने के बाद क्या होगा कि इसमें क्या हो जा रहा है, कॉमन आयन आ जा रहा है, मतलब कि ये यहाँ पे C S three C O O H already है, और अगर मैंने अलग से C S three C O O डाल दिया तो इसमें क्या हो जाएगा कि ये दोनों कॉमन आयन है, मतलब इसमें भी C S three C O है, इसमें भी C S three C O है। तो इस तरह से कॉमन आयन होने के कारण जो ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में होना चाहिए, मतलब कि अग्र दिशा में होनी चाहिए, तो उससे क्या हो जाएगा कि ये जस्ट अपोजिट हो जाएगा कि मतलब C S three C O वो इस तरह से डिसोसिएट होना चाहिए, तो डिसोसिएट होने के बजाय क्या हो जाएगा, ये दोनों आपस में मिलके वापस से एसिटिक एसिड जो है वो फॉर्म करेंगे। मतलब रिएक्शन आपकी फॉरवर्ड डायरेक्शन में होनी चाहिए थी, बट इस कॉमन आयन को ऐड करने की वजह से क्या हो जाएगी, रिएक्शन आपकी बैकवर्ड डायरेक्शन में हो जाएगी। तो यही होता है common ion effect. I hope आप लोग को क्लियर हो गया होगा। अब जब हम इसकी डेफिनेशंस वगैरह देखेंगे तो ये आपको और अच्छी तरह से समझ आ जाएगा। जैसे आप यहाँ पे जो सामने आपके इक्वेशन दी हुई है उसको आप देखिए तो आपको और अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। ये एरो यहाँ पे थोड़ा नीचे हो गया, बट ये एरो जो है वो यहाँ पे होगा कि मतलब जो ये C S three C O O H है वो एच प्लस और C S three C O O minus में डिसोसिएट हो रहा है, यहाँ पे आयोनाइज हो रहा है, जिसे हिंदी में क्या कहते हैं, अपघटित हो रहा है। तो इस तरह से ये रिएक्शन यहाँ पे हो रही है। अगर मैंने बाहर से यहाँ पे एसीटेट आयन जो है इसमें ऐड किया, एसीटेट में क्या हो जा रहा है कि C S three C O O जो है इससे कॉमन हो जा रहा है। इस एसिटिक एसिड में भी क्या होता है, C S three C O होता है और यहाँ पे भी क्या हो जा रहा है, C S three C O O. तो इस तरह से कॉमन आयन होने के कारण जो रिएक्शन है वो आपकी फॉरवर्ड डायरेक्शन में होनी चाहिए थी, बट कॉमन आयन ऐड करने की वजह से क्या हो जाएगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में होगी, मतलब कि पश्चगामी दिशा में होगी ये अभिक्रिया। ठीक है, तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखना है कि आप, आपको आई होप क्लियर हो गया होगा कि कॉमन आयन इफेक्ट क्या होता है। सिमिलरली अगर हमने मान लीजिए एसीटेट आयन की जगह अगर एच प्लस आयन भी अगर हम बाहर से ऐड करते हैं तो भी क्या होगा, ये कॉमन आयन इफेक्ट जो है वो होगा। ठीक है, कॉमन आयन इफेक्ट होगा तो फॉरवर्ड डायरेक्शन की जगह जो रिएक्शन है वो वापस से बैकवर्ड डायरेक्शन में होगी, मतलब कि जो एच प्लस है और C S three C O है वो वापस से ये सी एस एसिटिक एसिड जो है वो फॉर्म करेंगे। ठीक है, तो ये जो फिनोमिना होती है उसे ही क्या कहते हैं, कॉमन आयन इफेक्ट। इसकी वजह से क्या होता है, एच प्लस आयन का कंसंट्रेशन यहाँ डिक्रीज होगा, तो ये जो होता है ये कॉमन आयन इफेक्ट कहते हैं, हिंदी में से कहते हैं सम आयन प्रभाव। ठीक है, अगर आई होप आप लोग को ये क्लियर हो गया होगा। इसके बाद इसका जो प्रॉपर डेफिनेशन है वो देखिए, किसी ऐसे पदार्थ के मिलाने से जो विघटन साम्य में पूर्व से उपस्थित हो, आयनिक स्पीसीज को और उपलब्ध करवाकर साम्य व्यवस्था को विस्थापित करता है, उसे सम आयन प्रभाव कहते हैं। It can be defined as the shift of equilibrium on adding substance that provides more of ionic species already present in the dissociation equilibrium. तो इस तरह से यहाँ पे ये जो होता है सम आयन प्रभाव या कॉमन आयन इफेक्ट जो है वो इस तरह का होता है। ये जो कॉमन आयन इफेक्ट है ये ली चैटेलियर प्रिंसिपल फिनोमिना से ही बेस्ड है, जिसे हमने ऑलरेडी फर्स्ट लेक्चर में पढ़ा था। ली चैटेलियर प्रिंसिपल क्या होता है कि एक जो रिएक्शन है वो उस डायरेक्शन में प्रोसीड करेगी जिस डायरेक्शन में प्रोसीड करने के कारण जिस वजह से, मतलब कि जिस वजह से उसके डायरेक्शन में चेंज आ रहा है वो उस वजह को कम कर सके या ख़त्म कर सके। अगर आपने नहीं देखा है तो आप फर्स्ट लेक्चर में जाके देख सकते हैं, ये आपको वहाँ पे मैंने अच्छी तरह से समझाया हुआ है।
अब इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। कॉमन आयन इफेक्ट से रिलेटेड एक और एग्जांपल यहाँ पे हम आपके सामने है। देखिए AgCl क्या होता है, डिसोसिएट हो रहा है, यहाँ पे आयोनाइज हो रहा है Ag प्लस और Cl माइनस में। तो अगर क्या होगा कि हम मान लीजिए यहाँ पे NaCl जो है वो ऐड करते हैं, मतलब सोडियम क्लोराइड। अगर हम यहाँ पे AgCl ऐड करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्लोरीन क्या हो जाएगा, यहाँ पे कॉमन आयन हो जाएगा। कॉमन आयन होने की वजह से क्या होगा कि जो रिएक्शन है फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाने के बजाय क्या हो जाएगा कि ये बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, मतलब इक्विलिब्रियम का जो डायरेक्शन होगा वो इस तरह से जाएगा, ठीक है, शिफ्ट द इक्विलिब्रियम पोजीशन. तो इस तरह का यहाँ पे होता है। ये जो भी कॉमन आयन इफेक्ट हमने पढ़ा, अगर आप उसको एकदम इन शॉर्ट में कंक्लूड करना चाहें तो कुछ इस तरह का होगा कि ये जो प्रभाव है ये एक ऐसा प्रभाव है जिसमें कि एक इलेक्ट्रोलाइट के आयनीकरण को दबाता है। मतलब कि क्या हो रहा है कि अगर कोई इलेक्ट्रोलाइट है वो आयनीकरण हो रहा है, उसमें आयोनाइजेशन हो रहा है, और अगर हम उसमें दूसरा इलेक्ट्रोलाइट या दूसरा जो सेम आयन का उसमें ऐड करते हैं तो इसकी वजह से क्या होगा कि अगर उसमें कॉमन आयन है तो वो इसे सप्रेस करेगा, यानी कि उसके आयोनाइजेशन को रोकेगा। तो इस तरह का इसका डेफिनेशन होता है, तो ये आपको याद रखना है। Effect of temperature on pH, ये इस वीडियो का लास्ट टॉपिक है। इसके बाद हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो ये जो इफेक्ट होता है टेम्परेचर का पीएच पर, ये क्या होता है, ये अच्छी तरह से आप समझिए कि इसे हम एक क्वेश्चन के माध्यम से समझेंगे कि क्या होता है। अगर किसी, ये प्रीवियस ईयर में मैंने आपको सॉल्व कराया था तो आपको याद भी होगा, हो सकता है कि पीएच अगर दिया हुआ है कि सेवन है 25 डिग्री सेल्सियस पे, अगर हमने इसे हीट करके टेम्परेचर जो है वो 25 से 70 कर दिया तो इससे पीएच पे क्या फ़र्क पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट है। लेकिन वो क्यों करेक्ट है, इसमें बोला गया है pH will decrease but solution will remain neutral. अब आपको यहाँ पे ये डाउट होगा कि सॉल्यूशन जो है वो न्यूट्रल है बट यहाँ पे पीएच डिक्रीज क्यों हो रहा है। अगर पीएच डिक्रीज हो रहा है तो सॉल्यूशन को भी एसिडिक हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर आपको नहीं पता होगा इसके पीछे रीज़न तो आप क्या करेंगे कि ऑप्शन नंबर ए टिक लगा देंगे कि पीएच डिक्रीज होगा और सॉल्यूशन जो है वो एसिडिक हो जाएगा, यानी कि अम्लीय हो जाएगा। तो इसके पीछे रीज़न क्या होता है आप ये देखिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप कुछ भी चीज़ को अगर हीट करते हैं तो क्या होगा कि उसमें देखा होगा कि आपने क्या हो जाता है कि उसका जो मूवमेंट होता है वो बढ़ जाता है, उसमें जो एक्टिविटी होती है वो बढ़ जाता है। तो इसमें क्या होता है कि जैसे वाटर है, वाटर में H प्लस और OH आयन दोनों होते हैं, तो ये क्या होते हैं, इनका जो नंबर्स होता है वो ये क्या होता है, इक्वल होता है, चाहे कम हो चाहे ज़्यादा हो, ये इक्वल होता है। बट उसमें जो ये एक्टिविटी हो रही है, उसमें जो ये मॉलिकुलर वाइब्रेशन हो रहे हैं, इसकी वजह से एसिडिक कैरेक्टर जो है वो उसमें आता है, ठीक है। अगर किसी भी वाटर को अगर हम हीट करते हैं तो उसमें जो ये रैंडम मोशन होता है, मॉलिकुलर वाइब्रेशन होता है, इसकी वजह से उसमें एसिडिक कैरेक्टर जो है वो डेवलप होता है। तो इस वजह से उसका जो पीएच है वो डिक्रीज़ होता है। बाकी वो जो ओवरऑल सॉल्यूशन जो है वो न्यूट्रल ही रहता है। तो इसके पीछे इस तरह का रीज़न है, तो ये आपको याद। इसके बाद प्रीवियस ईयर पेपर का एक और ये क्वेश्चन है पीछे पीएच से रिलेटेड, जिसमें काफ़ी लोग को डाउट आ रहा था, तो इसे भी हम अच्छी तरह से यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पे जो पीएच है वो दिया हुआ है ten to the power minus eight M H C L solution is approximately. तो अगर हमने जिस तरह से अभी पीएच की डेफिनेशन पढ़ी, तो अगर आप उस हिसाब से सॉल्व करेंगे तो क्या करेंगे आप कि log H plus, H plus की जगह आप यहाँ पे ten to the power minus eight रखते हैं तो आपका सीधा साधा आंसर क्या हो जाएगा, एट आ जाएगा। बट और आप क्या करेंगे, एट को टिक लगाएंगे, तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा कि गलत हो जाएगा। क्यों गलत होगा, क्योंकि हमने पढ़ा है कि सेवन जो होता है वो न्यूट्रल होता है और सेवन के बाद ये बेसिक हो जाता है और सेवन से इधर क्या होता है, एसिडिक रहता है। तो अगर हमारा पीएच जो है वो एट आएगा तो ये कैसे, ये एसिड हो ही नहीं सकता, क्योंकि एच सी एल हमने पढ़ा है कि ये एच सी एल जो होता है वो स्ट्रॉन्ग एसिड है। तो ये इसका जो आंसर है वो हम देखते हैं कि हम इसे किस तरह से प्रॉपर जो है वे वे में सॉल्व करेंगे। अभी जो हम यहाँ पे सॉल्यूशन पढ़े हैं तो आपको जब भी ten to the power minus seven से कम दिया हो एच प्लस का कंसनट्रेशन, तब आप क्या करेंगे, आप ये प्रोसीजर जो है वो यूज़ करेंगे। ऐसा हम किस लिए करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आपको ten to the power minus two M दिया हुआ है एच प्लस का कंसनट्रेशन, यानी कि वाटर जो है वो काफ़ी एसिडिक है, तो इसमें हम क्या करते हैं कि जो वाटर का जो एसिडिक होता है, मतलब एच प्लस कंसनट्रेशन होता है, उसे हम नेग्लेक्ट कर देते हैं ये, क्योंकि जो सॉल्यूशन है वो अपने आप में ही काफ़ी एसिडिक है। जैसे कि जो वाटर का कंसनट्रेशन कितना होता है, ten to the power minus seven, तो वैसे केस में हम क्या करते हैं, इसे नेग्लेक्ट कर देते हैं, इसे नहीं लेते। बट अगर ten to the power minus seven से कम दिया हुआ है, मतलब मान लीजिए यहाँ पे ten to the power minus eight दिया हुआ है, ऐसे केस में इसमें क्या होता है कि ये वाटर से भी कम एसिडिक है, मतलब इसकी क्या एसिडिटी जो है वो काफ़ी कम है। तो इस केस में हम इस तरह से सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं इसका सॉल्यूशन किस तरीके का होगा। फॉर्मूला जो है आपके का वही यूज़ होगा, बट इसमें क्या करेंगे कि आप जो वाटर का कंसंट्रेशन है एच प्लस उसको भी आपको लेना पड़ेगा। तो इस तरह से आपने ten to the power seven और ten to the power minus eight दोनों लिया है यहाँ पे। अब क्या करेंगे कि इसे आगे प्रोसीड करेंगे, इसे आगे सॉल्व करेंगे। तो आप यहाँ पे क्या करिए, ten to the power seven common निकाल दीजिए। फिर इस तरह से आपका क्या आ गया कि ये ten to one plus zero point one, ये वन पॉइंट वन आ गया। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि लॉग एक्स वाई क्या करते हैं हम उसे, log x plus log y, तो ये दोनों मल्टीप्लिकेशन में है। तो आपने क्या किया कि इसे अलग अलग कैसे करेंगे, log ten to the power minus seven और लॉग वन पॉइंट वन, ठीक है। ये आपको रूल याद रखना है कि लॉग एक्स वाई का फॉर्मूला जो है वो क्या होता है। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि ये ten to the power minus seven का यहाँ पे माइनस सेवन हो जाएगा और यहाँ पे लॉग वन पॉइंट वन का क्या होगा। लेकिन आपको अब यहाँ पे वन पॉइंट वन का लॉग निकालने तो आपको बनेगा नहीं, क्योंकि आपके पास लॉग टेबल भी नहीं है और आपके पास इतना टाइम भी नहीं है। तो अब क्या करेंगे आप कि आपको ऑप्शंस जो है उसमें से चेक करना है कि आपका जो करेक्ट ऑप्शन है वो क्या हो सकता है। जैसे कि अब देखिए यहाँ पे आपको माइनस सेवन दिया हुआ है और ब्रैकेट के बाहर में माइनस ये है, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो भी आएगा वो यहाँ पे माइनस में आएगा, मतलब कि प्लस में आएगा। तो आपका जो ओवरऑल आंसर है तो वो क्या होगा कि सेवन से कम ही होना चाहिए। तो आप ऑप्शंस में चेक करेंगे कि सेवन से कम कौन सा है, तो इसमें देखिए सेवन से कम क्या है, सिर्फ एक ही है। अगर आप ये आंसर चेक करेंगे, मतलब जो आपके रियल क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप देखेंगे ऑप्शन में सेवन से कम सिर्फ एक ही आंसर है, वो है ऑप्शन नंबर सी सिक्स। तो इस तरह से आप जो करेक्ट आंसर है वो आप निकालेंगे, ठीक है। अब इसके बाद हम कुछ और प्रैक्टिस एमसीक्यूज करते हैं। ये आपको एक और क्वेश्चन आया हुआ था पीएच से रिलेटेड, तो ये भी उसी तरह से सॉल्व होगा, इसे भी हम सॉल्व करके यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है कि पीएच इसमें दिया है ज़ीरो पॉइंट वन दिया है इसका कंसंट्रेशन, तो यहाँ पे दिया हुआ है कि NaOH solution, ठीक है। NaOH मतलब कि आपका जो ये ज़ीरो पॉइंट वन है इसे आप किस तरह से लिख सकते हैं, ten to the power minus one. तो इसे आप सेम उसी फॉर्मूला से निकालेंगे, log ten to the power minus one, तो इसका क्या आ जाएगा, वन जो आ जाएगा वो पी ओ एच है, ठीक है। और मैंने बताया था कि पी ओ एच और ओ एच मतलब पी ओ एच क्या होता है, फोर्टीन होता है, दोनों का ऐड करते हैं तो, तो अगर आप पी एच निकालेंगे तो क्या करिए, इसे फोर्टीन से माइनस कर दीजिए, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, थर्टीन आ जाएगा, और ये इसका करेक्ट आंसर है। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, इसके बाद हम कुछ प्रैक्टिस एम सी क्यू सॉल्व करेंगे, तो आपका जो भी स्कोर होगा आप उसे comment सेक्शन में बताइएगा। अब इसके बाद देखते हैं first question, which of the following statement is correct regarding PH scale, ठीक है। तो ये चार ऑप्शंस में से आपको बताना है कि कौन सा जो इसमें से है वो गलत है और कौन सा इसमें से जो है वो सही है। तो इसमें आप देख सकते हैं क्या है, it is the negative logarithm, तो ये बिल्कुल सही है। उसके बाद जो नेक्स्ट है इट इज़ द पॉजिटिव, तो ये गलत है। उसके बाद फोर्टीन होता है इसमें टोटल पॉइंट, इसके लिए भी सही है। PH is an extrinsic property, ठीक है, ये भी सही है। तो इस तरह से क्या हो जाएगा, option number C is the correct answer. हो सकता है आप में से कई लोगों को एक्सट्रिंसिक वर्ड का मीनिंग ना पता हो, तो जो एक्सट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है और एक दूसरा होता है इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी। एक्सट्रिंसिक प्रॉपर्टी वो प्रॉपर्टी होती है जो कि इनकी खुद की नहीं होती, मतलब इनहेरिटेड की हुई नहीं होती है। इस जैसे कि कोई भी सॉल्यूशन है उसमें हम क्या करेंगे, एसिड ऐड करेंगे तो एसिडिक हो जाएगी, बेस ऐड करेंगे तो बेसिक हो जाएगी। तो पीएच क्या होता है, उसी चीज़ को तो वो रिप्रेजेंट करता है, इसलिए ये एक्सट्रिंसिक प्रॉपर्टी का एग्जाम्पल है कि इस ये क्या होता है, एक फिक्स्ड नहीं होता है कि ये सॉल्यूशन है तो ये हमेशा यही रहेगा। तो इस वजह से एक्सट्रिंसिक क्या होती है, एक बाहरी प्रॉपर्टी है। एक्सट्रिंसिक वर्ड का मीनिंग ही होता है बाह्य, ठीक है। तो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two, what is the neutral value of PH scale. ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, इसका आंसर आप सबको पता होगा, option number B equal to seven. अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who had invented the PH scale. PH scale जो था इसका इन्वेंशन किसने किया था, इसका आविष्कार किसने किया था, तो इसका राइट आंसर है Option number A, S P L Sorensen. ठीक है, ये इसको आप, इसको भी आपको याद रखना है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in which of the following field PH scale is important for measurement. तो इसका राइट आंसर क्या है? All of the above, medicine, forestry, food science, ये सारे ही फील्ड्स में पीएच का इंपॉर्टेंट रोल है। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, why we measure pH of sea water. PH of sea water हम क्यों मेज़र करते हैं? समुद्र के पानी का हम पीएच को क्यों मेज़र करते हैं? तो इसका राइट आंसर है it helps in corrosion research. इससे हम क्या करते हैं? कोरोजन research करते हैं, जिसकी वजह से हम जो सबमरीन और शिप में क्या मटेरियल यूज़ होगा ये हम डिसाइड कर पाते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, what is the pH value of saliva after meal. ठीक है, इसके बारे में हमने शुरू में ही पढ़ा था। इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी 5.8। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, इसमें पूछा गया है what is the pH value of pure water. तो इसका आंसर भी सबको पता होगा, इसका आंसर है option number C equal to seven. अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है what will be the litmus test if solution is basic. तो ये आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि सॉल्यूशन अगर बेसिक है तो वो लिटमस को किस तरह से चेंज करेगा। वो अगर बेसिक है तो वो करेगा रेड टू ब्लू, मतलब कि ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट आंसर है। अब इसके बाद नेक्स्ट है कि पीएच ऑफ ब्लड, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ये भी हम पढ़ चुके हैं। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, 7.4। अगर आपको बाई चांस ऑप्शन में 7.35 दिया होता है तो आप उसे भी करेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि 7.35 टू 4 जो है वो ही क्या है, एक स्पेसिफिक पीएच होना चाहिए ब्लड का। तो अगर वो भी ऑप्शन में दिया होता है तो आप उसे भी करेक्ट करेंगे। अब इसके बाद देखिए, the solution having the property of a very little change in pH on adding a small amount of strong acid और बेस इज कॉल्ड। तो ये क्या है, Buffer solution का ही डेफिनेशन दिया हुआ है सीधा सीधा। तो इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है a solution of H C L with concentration of, जो एच प्लस की कंसनट्रेशन यहाँ पे दी हुई है ten to the power minus four mole per litre, तो उसका पी एच क्या होगा। तो ये क्या है, लॉग, लॉग में आप एच प्लस का वैल्यू रखेंगे ten to the power minus four, तो ये सीधा साधा आंसर आ जाएगा option number A, four is the correct answer. अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, which of the following is not a example of weak acid. इनमें से जो आपको चारों दिया हुआ है ऑप्शन, इसमें से कौन है जो वीक एसिड नहीं है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि वीक एसिड मतलब जितने भी मिनरल एसिड होते हैं, लाइक जितने भी लैक्टिक एसिड, साइट्रिक एसिड, ये सारे क्या हैं, वीक एसिड है। लेकिन जो ये तीन जो है वो काफ़ी मेन इंपॉर्टेंट है, और ये जो तीन है ये मेन आपको याद रखना है कि ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग एसिड है। एक है H C L hydrochloric acid, दूसरा है नाइट्रिक एसिड और उसका तीसरा सल्फ्यूरिक एसिड। इन तीन एसिड का नाम आपको याद रखना है कि ये स्ट्रॉन्ग एसिड के अंतर्गत आते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer. अब उसके बाद नेक्स्ट देखिए, अब buffer solution comprises which of the following, मतलब कि Buffer solution किससे बना होता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी और weak acid and its conjugate base. अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, which of the following statement is correct about aqueous solution of acid and a base. तो इसमें आपको करेक्ट जो स्टेटमेंट है वो आपको चुनना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, higher the base stronger the, higher the pH stronger the acid, ये गलत है। Higher the pH weaker the acid, ये सही है। उसके बाद lower the pH stronger is the base, ये गलत है। Lower the pH weaker the base, lower the pH weaker the base, तो option number second and fourth जो है वो करेक्ट है। तो इसमें कौन सा हो जाएगा, option number D is the correct answer. जिसका पीएच जितना कम होगा वो उतना ज़्यादा एसिडिक है, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। उसके बाद हमारा ये लास्ट क्वेश्चन है, sodium hydroxide turns phenolphthalein. Phenolphthalein solution एक क्या है, ये इंडिकेटर है, जैसे कि लिटमस सॉल्यूशन क्या होता है, एक इंडिकेटर जिससे हम एसिडिक और बेसिक क्या है ये आइडेंटिफाई करते हैं। उसी तरह फिनोफ्थेलिन सॉल्यूशन भी होता है, उससे हम एसिड एंड बेस जो है वो आइडेंटिफाई करते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पिंक। अब जैसे फिनोफ्थेलिन जो होता है ये एक इंडिकेटर है जिससे क्या करते हैं, एसिड और बेस जो है वो आइडेंटिफाई करते हैं। ये एसिडिक सॉल्यूशन में क्या करता है, कलरलेस रहता है, लेकिन अगर जैसे ही हम इसमें बेस डालते हैं, अल्कलाइन चीज़ें डालते हैं, तो ये क्या हो जाता है, ये पिंक कलर का हो जाता है। तो थैंक यू एवरीवन, इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा आप अपना फीडबैक comment सेक्शन में दे सकते हैं, और अगर आपको वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगे तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें, क्योंकि आप लोग का अगर रिस्पांस अच्छा रहेगा तो हम इसी तरह से आपके लिए कंटिन्यूस वीडियो जो है वो लाएंगे।